Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, आज हम कर रहे हैं रीट लेवल वन और टू में जो नया टॉपिक जुड़ा है आपके राजस्थानी शब्द का, उसके बारे में डिस्कशन, है ना। तो इसमें जो RBSE के जो बुक्स हैं आपके सिक्स से लेकर टेंथ तक के जो हिंदी व्याकरण की जो मुख्य बुक है, उसमें जितने भी शब्द आए हैं उन सभी शब्दों का ये संकलन है, जिसमें राजस्थानी शब्दों का जो हिंदी रूपांतरण है वो लिया गया है। तो उम्मीद करता हूँ कि इसके बाहर से आपका कोई भी शब्द नहीं आएगा इस टॉपिक में। तो चलिए बिना देरी के हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं। आपका पहला शब्द है वीरा। वीरा यानी भाई, ठीक है। भावज, जिसको हम क्या कहते हैं, भाभी। भाभी को क्या कहा जाता है राजस्थानी में? भा, भावज। इस तरह बड़ा लड़का क्या होता है? बड़ा लड़के को भंवर कहा जाता है और लड़की को भंवरी। बड़ी लड़की भंवरी और बड़ा लड़का जो होता है वो भंवर कहलाता है। उसी तरह छोरा छोरी, छोरा छोरी वर्ड तो आपने बहुत सुना होगा, इस, किसके लिए यूज करते हैं? लड़का लड़की के लिए। इसी तरह डांगरा, डांगरा, डांगरा ने बाहर भगाओ सा, है, डांगरा को बाहर भगा दो तो वो क्या है? पशु। पशुओं को क्या बोलते हैं? डांगरा। और ढोर, ढोर को भी ढोर, भेड़ बकरियां जो होती हैं उनको ढोर बोला जाता है। भेड़ बकरियों को क्या कहा जाता है? ढोर कहा जाता है। इसी तरीके से बींद, जो दूल्हा होता है मुख्य तौर पे, उसको बींद कहा जाता है। लेकिन सामान्य भाषा में कभी कभार पति के लिए भी कहा कह दिया जाता है कि भाई उसका बींद क्या कर रहा है, तो उसका बींद क्या कर रहा है, तो बींद का मतलब उसका पति क्या कर रहा है, तो उसका दूल्हा क्या कर रहा है। इसी तरह बींदनी वर्ड जो होता है वो दुल्हन या बहू के लिए यूज किया जाता है कि थारी बींदनी कठे से है, तो बींदनी का मतलब बहू, तुम्हारी बहू या तुम्हारी वाइफ कहाँ पे है, तो बींदनी बहू या दुल्हन के लिए यूज की जाती है। लालजी, लालजी यहाँ पर देवर शब्द के लिए यूज किया जाता है। जो देवर होता है उनके लिए लालजी शब्द यूज करती हैं। जो भाभियां बोलती हैं कि देवर कहाँ है, तो वो बोलती हैं लालजी कहाँ है, इसी तरीके से। तो लाडो, बेटी, बेटी को लाडो के तौर पे कहा जाता है। और प्रिय यानी बहुत ज्यादा जो प्रिय होता है वो लाडलो, या फिर सामान्य तौर पे जो बेटे होते हैं उनको लाडलो और बेटी को लाडो कहा जाता है। इसी तरह आगे देखिए लाड़ी, लाड़ी यानी सौतन, सौतन जो होती है उसको लाड़ी कहा जाता है। गेलड़, गेलड़ क्या होता है? जैसे किसी स्त्री का विवाह होता है, उसके साथ कोई बच्चा पहले से उसके साथ होता है तो बच्चा उसकी शादी के साथ ही आता है, तो दूसरे विवाह में स्त्री के साथ जाने वाला बच्चा जो कहलाता है वो गेलड़ कहलाता है। बावनो, बावनो क्या होता है? जो लंबाई में छोटा व्यक्ति होता है, लंबाई जिसकी कम होती है, ऐसा पुरुष, उसको बावनो कहा जाता है। और इसी तरह जब स्त्री की लंबाई कम होती है तो उसको बावनी कहा जाता है, है ना।
घनेड़ो और घनेड़ी यानी भांजा और भांजी। भांजा भांजी को राजस्थानी में घनेड़ो और घनेड़ी कहा जाता है। भांजा को घनेड़ो और भांजी को घनेड़ी कहा जाता है। और फूफा जी को भूड़ो जी कहा जाता है, भूड़ो जी। थारे भूड़ो जी कठे से हैं? बूढ़ो जी यानी फूफा जी। धणी, लुगाई, हैं? धणी और लुगाई किसको कहा जाता है? पति और पत्नी को, धणी और लुगाई। थारो धणी कठे से, हैं? एक ही सेंटेंस से हम सारी सेंटेंस को कवर अप कर सकते हैं। तो धणी यानी थारो धणी कठे से, थारो पति कठे से, हैं? थारी लुगाई कैया की छे, तुम्हारी लुगाई कैसी है? तो उसके लिए पत्नी के लिए क्या बोला जाता है? लुगाई। पसेरी पाँच किलो को और धड़ी या पसेरी कहा जाता है। उसी तरीके से चालीस किलो को मण कहा जाता है। यहाँ पर जो अनाज को हम तोलते हैं तो कैसे तोलते हैं? मणों में तोलते हैं, पसेरी से तोल देते हैं, ठीक है। तो मण यानी चालीस किलो, पसेरी यानी पाँच किलो, सेर यानी एक किलो और धुण यानी बीस किलो। सेर, मण और पसेरी तो अगर आप राजस्थान वासी हैं तो निश्चित रूप से आपने सुना होगा। उसी तरह धुण का शब्द का इतना ज़्यादा यूज नहीं किया जाता, पश्चिमी राजस्थान में ज़्यादा होता है ये। तो धुण यानी बीस किलो होता है। भरतार, भरतार यानी पति, जो आपका धणी है, जो आपका बींद है, जो आपका भरतार है, वो क्या है? पति। गंवार, अनपढ़। गंवार का शब्द का वास्तविक जो अर्थ है वो गांव के रहने वाले से है, लेकिन हम लोग अनपढ़ के तौर पे इसको यूज करने लगे हैं, है ना। गंवार शब्द का अर्थ क्या है? गांव का रहने वाला। लेकिन राजस्थानी भाषा में जो अनपढ़ शब्द है उसके लिए गंवार शब्द का उपयोग किया जाता है। बेगा या बेगी, अरे बेगा बेगा कर रहे, बेगा बेगा मतलब जल्दी जल्दी कर, बेगा बेगा यानी जल्दी जल्दी करना। जिनावर, अरे जिनावर आ गयो छोरा, मतलब जिनावर आ गया भाई, जीव जंतु जानवर जब आ जाते हैं तो अरे जिनावर आ गयो छोरा, जिनावर मतलब जानवर आ गया है। सिरक, रजाई, पाया सर्दी आ गेली छे, सिरक लाओ, सिरक मोटी हो भी छे, हैं? सिरक मतलब मोटी होनी चाहिए। रजाई, रजाई आप सर्दियों में ओढ़ते हैं। मायरो, मायरो क्या होता है? भात, भात देना, भात खाना। एक भात होता है खाने वाला जिसमें हम चावल परोसते हैं, है ना। और एक होता है मायरो भात। मायरो यानी भात, ये कौन सा भात है? जब हम बेटियों को जब उनके ससुराल में भात देने जाते हैं तो वो भात है मायरो, जो उनके मायके से आता है, यानी जो माता पिता के पक्ष से आता है वो मायरो यानी भात। उसी तरह मुदो, मुदो यानी लगन टीका। लगन टीका आता है शादी से पहले, तो उसके लिए उसको क्या कहते हैं? अरे मुंदो आ गयो, मुंदो कित क्या का कितने का आयो छे, हैं? मतलब कितना मुंदो आया था, कितना आया है, ये मूदो यानी लगन टीका है इसमें लोग दहेज मांगते हैं और हम इसका विरोध करते हैं, लेकिन फिर भी मूदो के बारे में बात ज़रूर करनी पड़ती है। तो मूदो क्या है? लगन टीका। तिस लगना या पिस लगना, तिस यानी प्यास लगना, है ना। जो पानी, रे पिस लग रही से सोरा, एक गिलास पानी लिया, है, इस तरीके से बोलते हैं। थोड़ा सा मुझे ज़्यादा अच्छी राजस्थानी नहीं आती है, लेकिन थोड़ी थोड़ी आती है। पिस लगना, प्यास लगना, है ना। गिटना, गिटना यानी खाना। इसी तरीके से पतंग उड़ाना, पतंग उड़ाना को यहाँ क्या बोलते हैं? कीना उड़ाना, कीना उड़ाना। ख्वास जी, यहाँ पर जो <clears throat> सभी जातियों को बड़े सम्मान से मतलब ये बोला जाता है। राजस्थानी सब जो भाषा होती है बहुत सम्मान वाली भाषा होती है, तो यहाँ सभी को बहुत प्यार और सम्मान से बोला जाता है। तो नाई जो होते हैं, जो उनको क्या बोलते हैं? ख्वास जी बोलते हैं, है ना। और वैसे आपके इस बुक में नहीं है, लेकिन कहा जाता है जैसे कुत्ते को बोलते हैं तो उसको बोलते हैं डांगी सा। तो यहाँ पर तो जानवरों को भी इज्जत दी जाती है, तो यहाँ पर सभी का सम्मान किया जाता है। इस तरह जूतरा, अरे जूतरा बड़ा हो गया लक्ष्य है, मतलब बाल बहुत बड़े हो गए हैं आपके, तो जूतरा, जूतरा यानी बाल। मोड़ो, साधु, साधु को यहाँ पर क्या बोलते हैं? मोड़ो छे, मतलब साधु है, तो मोड़ो आयो छे, मतलब मोड़ा आया है, मतलब साधु आया है। इसी तरह पुरियों, पुरियों क्या है? जानवर का जो भोजन का जो जगह होती है उसको पुरियों कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पुरियों। गड़ूची, पानी का मटका रखने की जो जगह होती है, वस्तु होती है, पानी मटका जो मटका रखने की वस्तु होती है वो क्या कहलाती है? घड़ूची कहलाती है। उसी तरीके से ओरा, कोने का कमरा जो होता है उसको यहाँ पर ओरा कहा जाता है। परिंडा, पानी रखने की जगह, पानी रखने की जगह सामान्य तौर पर परिंडा होता है, जहाँ पर पानी रखा जाता है। परिंडा और भी कई चीज़ों के लिए यूज किया जाता है, जैसे कि पक्षियों के लिए जब अपन पानी रखते हैं उसको भी परिंडा ये लोग इस्तेमाल करते हैं राजस्थान में। मालिया, छत पर जो कमरा होता है उसको मालिया कहा जाता है यहाँ पे। मालिया यानी छत पर जो कमरा होता है उसको क्या कहा जाता है? मालिया। गुमहारिया यानी तलघर, तल में जो घर होता है उसको गुमहारिया कहा जाता है, है? आ, मेल, मेल यानी वैवाहिक प्रतिभोज। जब आ, क्या होता है, अपने रिसेप्शन पार्टी दी जाती है शादी के बाद, तो यहाँ पर क्या दिया जाता है? मेल दिया जाता है सब, यहाँ मेल दिया जाता है, वैवाहिक प्रतिभोज जिसे कहते हैं। मुकलाओ, मुकलाओ यानी गौना करना। बाल विवाह जब हो जाता है तो पहली बार जब पत्नी घर की तरफ जाती है यानी ससुराल जाती है तो उसको क्या बोलते हैं? मुकलाओ यानी गौना करना। ओके। गिगलो या टावर, मारो टावर गाणो अच्छो छे, मतलब मेरा टावर बहुत अच्छा है, मेरा बेटा बहुत अच्छा है, मेरा बच्चा बहुत अच्छा है। तो मारो गीगलो या टावर जो शब्द है वो किस लिए? बच्चे के लिए यूज किया जाता है। इस तरह बेसवार, मसाला।
मसाला यानी सब्जी में बेसवार ढंग से नहीं डले छे तो सब्जी कौन ही अच्छी बने। मतलब सब्जी में अगर बेसवार मसाला नहीं डलता तो सब्जी कहाँ अच्छी बनती है। तो बेसवार यानी मसाला। कलेवो, सुबह सुबह आप ब्रेकफास्ट करते हो तो उसको यहाँ पर कलेवो कहते हैं, है ना। और यहाँ का कलेवो जब बड़ा होता है टेस्टी होता है, तो कलेवो यानी नाश्ता, ठीक है। गूदड़ा यानी छोटा गद्दा, या जो गद्दा जिसमें आप सोते हैं, तो छोटे छोटे जो गद्दे होते हैं उनको गूदड़ा कहा जाता है। इसी तरीके से हरजस या हरजा, भजन करना, भजन को यहाँ पे हरजस या हरजा कहा जाता है। इसी तरह पतड़ो, पंचांग, पंचांग देखते हैं जब पंडित वगैरह जो होते हैं तो पंचांग देखते हैं कोई भी काम करने से पहले, तो यहाँ पे क्या देखते हैं, यहाँ पतड़ो देखते हैं। पंचांग को क्या बोलते हैं ये लोग, पतड़ो कहा जाता है इनके यहाँ पे। तो पतड़ो लियार है यानी पंचांग लेके आओ। मिति यानी तिथि, हमारे यहाँ सिद्ध हिंदी में क्या बोलते हैं, तिथि, और हमारे राजस्थानी भाषा में मिति बोला जाता है इसी को, है ना। बाखल यानी लान। इसी तरह तीपड़ यानी तीसरा माला, जो तीसरे मंजिल जो होती है उसको क्या बोला जाता है, तीपड़ कहा जाएगा। इसी तरह सामने का जो बड़ा कमरा उसको सॉल कहा जाता है। तखड़ियो या ताकड़ी यानी तराजू, है ना। हम तोलने के लिए जिस तराजू का यूज करते हैं उसको यहाँ पे ताकड़ी या तखड़ियो कहा जाता है। इसी तरह मसाला रखने का जो डिब्बा होता है, मसाला का जो बॉक्स होता है उसको क्या बोलते हैं, बेडियो। मसाला का जो बॉक्स होता है उसको क्या कहते हैं, बेडियो। उसी तरह अनाज रखने का स्थान क्या कहलाएगा, ओबरो। ओबरो क्या कहलाएगा, ओबरो। इस तरह भीलड़, घोड़ा मक्खी, है ना। उस तरह खूसड़ा, जो जूते चप्पल है, अरे खूसड़ा अंदर मत लाओ छे, हैं, खूसड़ा मतलब जूते चप्पल मत लेके आओ भाई कमरे के अंदर, भाई गंदा हो जाता है यार खूसड़ा, ठीक है। गलती से राजस्थानियों के घर में चले गए और खूसड़ा अंदर ले गए तो देख लो फिर खूसड़ा पड़ेंगे। तो खूसड़ा यानी जूते चप्पल। बरिंडा, बरामदा है। आंगी यानी स्त्री की जो चोली होती है उसको यहाँ क्या कहा जाता है, आंगी। इसी तरह कांचली, स्त्री की जो कुर्ती कह, कहते हैं उसको क्या बोलते हैं, कांचली कहा जाता है। इसी तरह गले में पहनने की माला झालरो है, झालरो क्या होता है, गले में पहनने की माला। गंजी या बंडी, बनियान, अपने यहाँ तो बोल दो सैंडो बनियान दे दो, वहां बोलते गंजी दे दो, है। तो गंजी और बंडी यानी बनियान। झबलो, झबलो यानी वो जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं तो बुआएं लेके आती हैं जिनको झबलो ना लाई है, तो झबलो यानी नवजात के जो छोटे छोटे कपड़े होते हैं बड़े प्यारे प्यारे होते हैं उनको झबलो कहा जाता है। और मांडी यानी कलफ, वस्त्रों को जो अपने यहाँ जो अरारोट वगैरह यूज किया जाता है वो क्या किया जाता है, वस्त्रों को जब प्रेस की जाती है तो बिल्कुल टाइट और चमकदार हो जाते हैं, तो वो जो कलफ होती है, जो मांडी होती है वो दी जाती है उसको टाइट करने के लिए, तो उनको कलफ या मांडी कहा जाता है। इसी तरह आंख, आंख यानी अक्षर। सांकली, सरकंडा है, सांकली किसको, एक जैसे अपन हम लोग क्या करते हैं, दरवाजे के सामने जो कुंडी होती है उसको लगाते हैं, तो उसको भी यहाँ पे सांकली वर्ड के तौर पे यूज किया जाता है, सांकली लगा दें। है। हौद, पानी रखने की भूमिगत टंकी। हौद एक्चुअल में एक छोटा कुंडा कहा जा सकता है, छोटा सा कुंड कहा जा सकता है, छोटा सा गड्ढा कहा जा सकता है जिसमें पानी में इकट्ठा किया जाता है, तो उसको हौद भी कहा जाता है। तो पानी रखने की जो भूमिगत टंकी है उसको क्या कहा जाएगा? हौद कहा जाता है। उस्तरा, उस्तरा दाढ़ी बनाने का जो औजार है जिससे आपकी सेविंग की जाती है, जो उस, उसको क्या बोलते हैं यहाँ उस्तरा कहते हैं। उस्तरा तो एक सामान्य हिंदी भाषा में भी कभी कई बार यूज किया जाता है। नीरो, नीरो यानी पशुओं का चारा, ठीक है। बटेऊ, मेहमान आ गया, मेहमान आ गया मतलब बटेऊ आ गया है। पावना, जमाई, जवाई जो क्या होता है, जमाई यानी बेटी का जो हस्बैंड होता है उसको जवाई बोलते हैं। और कुछ यहाँ पे राजस्थान में सभी जगह पे, बहुत सारी जगह पे, बहुत सारी जातियों में इसको पावना शब्द से इस्तेमाल किया जाता है कि पावना आया है। पावना मतलब जो बेटी का जो हस्बैंड है वो आया है। उसी तरह सूतली यानी रस्सी को यहाँ पर सूतली कहा जाता है। लिफाफा, लिफाफा को ढूंगा, ढूंगा, अरे वहां से ढूंगो आया उसे, मतलब वहां से लिफाफा आया है। लिफाफा मतलब खत के लिए भी इस्तेमाल करते हैं इस चीज को कि वहां से खत आया है, तो ढूंगा आया है या लिफाफा आया है। पुंगा या मूसल, पुंगा तो पुंगा कई बार अपन बोलते हैं तो पुंगा या मूसल किसको बोलते हैं? बेवकूफ को, है ना। इस तरह लूण, लूण, लूण अगर सब्जी में कम डल जाए तो स्वाद नहीं आता है। लूण यानी नमक। कांदो, कांदे के बिना भाई साहब गर्मी नहीं कटती है राजस्थान की, इसके बिना गर्मी लग जाती है, तो कांदों का बहुत इस्तेमाल होता है। कांदा यानी प्याज, यानी जिसको कांदो भी कहा जाता है ना। कांसन, बर्तन, बर्तन को क्या कहा जाता है राजस्थान में? कांसन कहा जाता है। गुचरियो, गुचरियो यानी कुत्ते का बच्चा, गुचरियो किसको कहा जाता है? कुत्ते के बच्चे को कहा जाता है। और चूहे को मूसा या ऊंदरो, ऊंदरो यहाँ पे पश्चिमी राजस्थान बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है, ऊंदरो और मूसा। इसी तरह मूण, मूण शब्द अपने जो पूर्वी राजस्थान है वहां पर मूण का इतना इस्तेमाल नहीं होता, बाकी जो पश्चिमी राजस्थान है आज भी यहाँ पे मूण का इस्तेमाल होता है। मूण का मतलब एक विशेष प्रकार की जो मट्टी का एक बड़ा सा घड़ा होता है जहाँ पानी बहुत ठंडा रहता है, तो यहाँ पर मूण का इस्तेमाल किया जाता है। काफी बड़े घड़े होते हैं, मिट्टी का बड़ा घड़ा जो होता है वो क्या कहलाता है? मूण कहलाता है। ठाटो यानी कागज गलाकर अनाज रखने का बर्तन बनाया जाता है। क्या होता है, कागज है उसको भिगो के रख दिया जाता है, वो गल जाते हैं और उससे फिर कूट कर एक नया बर्तन बना दिया जाता है, तो इसको ठाटो कहा जाता है ना। इसमें अनाज के चीजें भर के रख दी जाती हैं। इसी तरह तड़के या तड़काऊ, तड़के आ जा जो छोरा, तड़के मतलब जल्दी आ जाना, मतलब भोर होते ही आ जाना, यानी सुबह ही आ जाना, है ना। तो तड़के यानी तड़काऊ, तड़काऊ आ जा जो छोरा, तड़के आ जा जो छोरा, है छोरी जल्दी आ जा जो, जल्दी नहीं गेला आ जा जो, है जल्दी जल्दी आ जाना। तड़के या तड़काऊ यानी भोर, जल्दी भोर यानी जल्दी सुबह आ जाना। उनालो या उनाठो यानी गर्मी का मौसम, जो उनालो या उनाठो शब्द है उसको गर्मी का मौसम, ये काफी इंपॉर्टेंट है उनालो और सियालो। उनालो गर्मी का मौसम, सियालो सर्दी का मौसम या सियाठो, जहाँ सर्द लगती है वहाँ सियाठो। रमण ने यानी खेलने, छोरो रमण ने गयो छे मतलब छोरा कहाँ गया है, खेलने गया है, हैं? हमारे यहाँ तो खेलने जाते हैं, वहाँ रमणने जाते हैं। रमणने राजस्थान में हमारे यहाँ पे क्या जाते हैं, रमणने जाते हैं, और हमारे हिंदी में क्या खेलने जाते हैं। अगुण यानी पूर्व, है ना। आधुण यानी पश्चिम। देखिए भाषा में जो सब दिशाएं हैं वो भी बदल गई सब। तो अगुण यानी पूर्व, आधुण यानी पश्चिम, गुणिया यानी चाय दूध या पानी का बर्तन। गुनिया क्या है, जो अपने यहाँ पतीली बोलते हैं ना जिसको, वहाँ पे राजस्थान में अपने यहाँ पे इसको गुणिया बोलते हैं, गुणिया, है ना। चाय दूध या पानी का जो बर्तन होता है छोटा सा, उसको गुणिया बोलते हैं। उसी तरह कुलियो, कुलियो ये मिट्टी का जो छोटा बर्तन होता है। इसी तरह खेड़, खेड़ पानी पीने का जो स्थान होता है पशुओं का, क्या होता है सामान्य तौर पे देखा जाता है कि कुएं वगैरह जो होते हैं उनके पास में एक छोटा सा कुंडा बना दिया जाता है, उसमें पानी भरता रहता है, तो उसमें पशु आते हैं और पानी पीते जाते हैं। तो वास्तविकता में ये जल संरक्षण का एक बहुत अच्छा तरीका है, मुझे बहुत पसंद है। बाकी खेड़, खेड़ किसको बोलते हैं, पशुओं के पानी पीने का स्थान है, इससे पानी का जो है नुकसान कम होता है, तो जल संरक्षण की एक अच्छी विधि है। खेड़ यानी पशुओं के पानी पीने का स्थान। जावणी, सब दही जमाते हो आप, तो दही जमाने के लिए क्या करते हैं, दही जमाने के लिए जावण देते हैं। और जावण मतलब जो थोड़ा सा दही होता है जो दूध में डाल देते हैं तो दही जम जाता है, और जिसमें दही जमाया जाता है उसको क्या कहते हैं, जावणी। दूध दही जमाने की जो मटकी होती है उसको क्या कहा जाता है, जावणी कहा जाता है। उस तरह ल्यूणो, लूण, देखो लूण जो होता है वो आपका नमक होता है, लेकिन लूणियों जब होता है तो वो क्या है, मक्खन। मक्खन जो बिना पकाया जो मक्खन होता है, जो दही से बिल्कुल ताजा ताजा निकलता है, उसको लूणियों कहते हैं। इस तरह घीलड़ी, मक्खन रखने का बर्तन, घी रखने का बर्तन क्या होता है, घीलड़ी यानी मक्खन रखने का बर्तन। इस तरह जैली, दो सींग का लकड़ी का उपकरण जिसमें लकड़ी इकट्ठी करते हैं, एक वी शेप एक लकड़ी होती है जिससे हम क्या करते हैं, लकड़ी इकट्ठी करने का काम इसे करते हैं, तो इसको बोलते हैं जैली। इस तरह कोढ़ाली, कस्सी और फावड़ा, ये सब क्या है, ये आपकी खुदाई के उपकरण हैं। कुल्हाड़ी, कस्सी और फावड़ा, ये सब कैसे हैं, खुदाई के उपकरण हैं। इसी तरह मचान या डागला, जब झोपड़ी नुमा ऊंचा स्थान, सामान्य तौर पे क्या होता है, पेड़ के ऊपर बनाए जाते हैं मचान। और मचान बनाने का काम क्या, क्यों बनाए जाते हैं? क्योंकि जैसे खेत पे पूरी निगरानी रखनी है तो पेड़ों के ऊपर झोपड़ी नुमा जगह बना दी जाती है, तो जिसको मचान या डागला कहा जाता है है ना? डागला बना दिया है ना, झोपड़ी नुमा स्थान। इसी तरह थेपड़ी या छाना या कंडे, यानी गोबर के, गोबर जो होता है गाय भैंस का, उसको थाप मतलब थाप कर यानी मतलब गोल गोल बनाकर उसको सुखा दिया जाता है और फिर उसको यूज़ किया जाता है लकड़ी की तरह जलाने के लिए, तो उसको थेपड़ी, छाना या कंडे कहा जाता है, जो गोबर से बने हुए होते हैं। इस तरह खाकला, जो गेहूँ में जौ का जो चारा होता है उसको क्या कहा जाता है? खाकला कहा जाता है। बच्चों जो शब्द हैं वो करीबन 300 शब्द निकले हैं, तो मैं इस वीडियो की काफ़ी लंबा हो जाएगा और आपको याद करने में भी दिक्कत आएगी, तो मैं इसको दो तीन सब वीडियोस के अंदर दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।